राइसिन जिले के सुल्तान पुन में रसुकदार अवेत कालोनाईजर द्वारा ग्रहकों को मंगे नहमों पर प्लाट बेचे जा रहे हैं। सेत्र में दोचार नहीं बलकि 16 कालोनिया काड़ी गई है। लोगों को लुबाखकर महंगे दामों पर प्लाट बेचने के लिए ये कालोनाईजर ने कंस्ट्रक्शन कमपनियों के नामों से दपतर खोल दिये। रसुकदार कालोनाईजर बिजली इस सड़के नल जेसी सुविधाय उपनब्द नहीं करवा पा रहे हैं। गोहर लोगों को जुटे सपने दिखा कर बगएर रजिस्ट्री के प्लाट महंगे दामों में बेज रहे हैं। महंगे दामों में प्लाट खरीट कर फसे लोगों ने गोहर गंज येश्डियम नगरपरिशाद सुल्तानपूर के CMO से शिकायत की। यहां ये लोगों की गोहर नहीं सुनी गई तो पिडित लोग रैसिन जिला दिकारी अर्वेन दुबे से मिले और रसुगदार कॉलोनेजरों पर ये फायर दाखिल कर प्रशाशन से अपनी महनत की गाड़ी कमय को अपस दिलाने की मांग की। कलेक्टर दुबे ने मामले को सग्यान में लेते हुए अवेत कॉलोनाजर के खिलाप कारवाई का आदेश दिया। इस भात को लेकर 15 दिन बितने पर भी किसी तरह के कारवाई ना होने से कॉलोनाजरों के बातों में पांकर फशे लोग नयाए के लिए मुख्यमंत्री निवास तक पध्यातरा करने की तयारी कर रहे। एक्सप्रेस वन न्यूस के लिए सुल्तानपूर से बोपाल ब्यूरोचिप ब्रेंदर जोसिक की रिपोर्ट। टीन से वगएरा हमारे पास सब है अप्रूव उनने पता था फिर अभी फरवरी में हमने प्लाइट लिया था तो पचास पचास हजार रुपे हम दे चुके हैं फिर जब हम उनके पास गये थे कि हमें रजिस्ट्री करवानी है तो फिर उनने जो है मतलब हम भापे गये पर हमरे तरफ ध्यान बिल्कुल भी नहीं लिए कुछ कि Susie कि Αन फिर आपने काल्त्री के चाहम ने करें पैपर माँगे तो उनने घ्रजाश किर दीय हैं। हम फिर आ जो हमने पता किया हुआ कि मतलब जो कॉलनाइजर है वो क्या नाम नजीब खान तो उनके बारे में पता चला कि मतलब जो यह जमीन है उनमें कोई विवाद वगए रहो गया इस वैसे उसमें मतलब कोई पेपर उसके रेडी नहीं है और मतलब कोई भी चीज के उनके प्रूफ नहीं हमें सा पता चला तो फिर ह हां तो फिर हम उनको कॉल बगरा भी लगा रहा है पर वो कोल नहीं अटेन कर रहे हमारे अपको ठग लिए गया हां हमें भी और कई लोगों को साथ में में तो एक ही उपर उनने कई सारे ब्लाट बेचे तो उनने कई लोगों को ठगा हुआ है फिर हम कलेक्टर ओफिस आयते पर हमने यहां पर यही निवेदन दिया है कि उनके खिलाब जो है कारवाई की जाए और नियाए मिले और हमें जी हमारा गौरब सुर्यवन शीना में से हमारा इसलिए कि आपन देने आये थे कि हमने बिंदवन गार्टन में प्लाट लिया था को लो नाईजर आपके पहला अदमीना जी और नजीर खान है उनको हमने पूरी पेमेंट दे दी थी अभी तक हमें प्लाट दिया नहीं गया हर बार उनके पास जाते हैं आसवासन दिया जा लोगन देते हैं कि हम देंगे देंगे अभी तक कुछ नहीं दिया नहीं का प्लाट दिए गया हमारी हमारी सुनवाई की जाए कि हम देंगे पाइसे दिये थे आज तरह नहीं नहीं प्लाट दिये ना प्रीसे वापिस दिये नहीं जी फजी का फजी का फजी कॉलो नाइजर हैं लिए हमने उनको फूल पेमेंट कर दी थी पचास जार रुबे पैसे मांगने पर का उना आसवासन दिया अभी तक कुछ सुल्टान पर में कालोनाइजर नजीप खान द्वारा अवेद रुप से कई कालोनिया काती जा रहे हैं इसके उपर कारवाई करने के लिए कोई पर्मिशन नहीं कोई अनुमती नहीं क्या कारवाई की जाएगी अप्रहण के बारे में तो शाषण की नियम बड़े स्पस्ट हैं और बड़े कठोर है और प्रशाषण की भी यह मशाख है कि ऐसे अवेद काम और विचेज रूप से अवेद कोरानेजर जेशन बगर्वाई की जाएगी तो अवेद कारनेजिशन की जो रूल्स हैं उसके के तहत हर्तंबो कारवाई की जाए इन लोगों ने जब शिकायद की तो पहले ताला लगा दिये गया है कालो नाइजर की आफिस पर लेकिन दो दिन बाद अचानक वसाफिस को चागी दे दी गई इस पुलबाद गया है कि मुझे आइडिया नहीं है कि सीमों ने किस प्रावधान के तहत यह कारवाई की थी और जहां तक इस जो ग्यापन का सवाल है और जो जिला प्रशाजन पर दिया है तो मैं शूर करता हूं कि जो भी कठोर कारवाई होगी जाच के उपरान तो वो की जाएगी